तो एक और एसएमई कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ गई है, जिसका नाम है Meson Valves India limited. इस कंपनी की शुरुआत हुई थी 2016 में, यानी कि करीबन सात साल पुरानी ये कंपनी है। तो जानते हैं इस कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो ये कंपनी सप्लाई करती है एक्यूएटर्स, स्ट्रेनर और रिमोट कंट्रोल वाल्व सिस्टम। तो जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं, इस तरह के प्रोडक्ट ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग करती है। ये company assembling, buying, selling, distributing, import, export, इसी के साथ valves, actuators, remote control system, control cabinet, tanks, visualisation system, pumping, pumps, fittings, gas tank, इस तरह के मेजरमेंट डिवाइस में डीलिंग करती है। साथ ही ये कंपनी इस तरह के डिवाइस इंस्टॉलेशन और उनकी मेंटेनेंस सर्विस प्रोवाइड करती है। तो सिंपल भाषा में अगर समझे तो आप इस वीडियो में देख सकते हैं, इस थ्री डी मॉडल के जरिए आप समझ सकते हैं कि वाल्व्स किस तरह से काम करते हैं। गैस, पानी, पेट्रोल, इस तरह के अलग-अलग लिक्विड्स को नली के जरिए ट्रांसफ़र करते वक्त दो नली के बीच में वाल्व्स को फिट किया जाता है और इस लिक्विड की मात्रा को कंट्रोल किया जाता है। और ये कंपनी भारत के साथ-साथ बाहर की कंट्रीज को भी अपना माल सप्लाई करती है, जैसे कि Germany, South Korea, Oman, Russia, Sweden, UAE, Sri Lanka, Qatar, Thailand, इस तरह की कंट्रीज को ये अपना माल एक्सपोर्ट करती है। तो अब इस कंपनी के फाइनेंशियल देख लेते हैं। मार्च 2021 में इस कंपनी की टोटल एसेट थी 2105 लाख रुपए की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है 4509 लाख रुपए की। साथ ही रेवेन्यू की बात करें तो 2021 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू था 1542 लाख रुपए का, जो कि इस साल बढ़कर हो गया है 3719 लाख रुपए का। प्रॉफिट के अंदर भी इस कंपनी ने शानदार ग्रोथ दिखाई है। 2021 में इस कंपनी का प्रॉफिट था 11 लाख का, जो कि इस साल बढ़कर हो गया है चार सौ बावन लाख रुपए का। इस कंपनी के ऊपर उधारी यानी कि बोरिंग्स की बात करें तो 2021 में थी 918 लाख की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है 1124 लाख रुपए की। इस कंपनी के पास 2021 में रिजर्व कैश थी 48 लाख रुपए की, जो कि इस साल बढ़कर हो गई है ग्यारह सौ सत्तावन लाख रुपए की। यानी कि अगर इस कंपनी के प्रॉफिट और रिजर्व कैश को मिला दे तो ये कभी भी अपनी आराम से उधारी चुका सकती है, यानी कि ऑलमोस्ट ये कंपनी डेप्ट फ्री कंपनी है। तो इस कंपनी की बैलेंस शीट तो बहुत ही तगड़ी है। अब इस कंपनी के पीयर कंपैरिजन की बात करें तो कोई भी लिस्टेड प्लेयर नहीं है इस कंपनी के पीयर कंपैरिजन के मुकाबले। इस कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ है चौबीस पॉइंट छियालीस का, जो कि बहुत ही शानदार है, और कंपनी का ईपीएस है छः पॉइंट उनसठ का। ये तो हो गए फाइनेंशियल्स। अब इस आईपीओ की डिटेल्स देख लेते हैं, इसके बाद जानेंगे इसमें अप्लाई करें या नहीं। आईपीओ की टोटल इशू साइज है इकतालीस करोड़ रुपए की, जो कि पूरा फ्रेश इशू होने वाला है। आईपीओ के शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। आईपीओ बीएसई के एसएमई प्लेटफॉर्म पर लिस्ट होगा। रिटेल के लिए इस आईपीओ में फिफ्टी परसेंट का रिजर्वेशन और फिफ्टी परसेंट का अदर्स के लिए है। एक लॉट में होंगे बारह सौ शेयर, जिसके लिए आपको लगेंगे एक लाख बाईस हज़ार चार सौ रुपये। आईपीओ की ओपन डेट है आठ सितंबर, क्लोज डेट है बारह सितंबर, अलॉटमेंट डेट है पंद्रह सितंबर, लिस्टिंग डेट है इक्कीस सितंबर, और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको अठारह सितंबर तक रिफंड मिल जाएगा। तो आप जानते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। अगर इस आईपीओ का फिलहाल ग्रे मार्केट प्रीमियम देखें तो अस्सी परसेंट के आसपास चल रहा है।
अगर इस आईपीओ की बैलेंस शीट देखिए तो बैलेंस शीट बहुत ही शानदार है। प्रॉफिट के अंदर, रेवेन्यू के अंदर और एसेट के अंदर शानदार ग्रोथ इस कंपनी ने दिखाई है। कंपनी के ऊपर ज़्यादा उधारी भी नहीं है और जितनी भी उधारी है वो अपनी रिजर्व कैश से आराम से चुका सकती है। तो ऑलमोस्ट ये कंपनी डेप्ट फ्री है। साथ ही ये कंपनी आईपीओ से मिले पैसों का इस्तेमाल प्लांट एंड मशीनरी खरीदने के लिए और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए और कुछ पैसा जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए यूज़ करने वाली है। यानी कि आईपीओ से मिले पैसों का इस्तेमाल ये कंपनी अपनी ग्रोथ के लिए करेगी, जो कि एक अच्छी बात है। तो इस आईपीओ में कोई भी नेगेटिव बात नहीं दिख रही है और लिस्टिंग गेन भी शानदार इस आईपीओ में मिल सकता है। और इस आईपीओ की डिमांड भी बहुत अच्छी है मार्केट में। तो इस आईपीओ में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं, तो डेफिनेटली इस आईपीओ में पैसा लगाना चाहिए लिस्टिंग गेन के हिसाब से। और लिस्टिंग के बाद इस आईपीओ का वैल्यूएशन क्या होता है, इसका एनालिसिस करने के बाद ही तब मैं इसे रखने का निर्णय ले। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सिलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.